गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है लेजिस्लेशन कंट्रोल ओवर एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि प्रशासन पर जो विधायी जो रूल क्रिएट करती है, वो कैसे नियंत्रण कर सकती है। जैसे इसमें संसदीय शासन व्यवस्था में प्रशासन प्रत्यक्ष रूप से व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी उत्तरदायी नहीं होता है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी नहीं होती है। व्यवस्थापिका का लोक प्रशासन पर नियंत्रण संसदीय प्रणाली में तथा अध्यक्षीय प्रणाली में अलग अलग प्रकार का होता है। अब संसदीय नियंत्रण इस प्रकार से मतलब बहुत सारे से प्रोसीजर है जिस प्रकार से उसको वो कंट्रोल कर सकती है। कैसे कंट्रोल कर सकती है? जैसे सबसे पहले प्रश्न पूछना, यानी कि क्वेश्चन हो होता है। संसदीय कार्यवाही का पहला घंटा प्रश्नकाल के रूप में होता है। प्रश्नकाल वर्तमान संसदीय व्यवस्था में प्रशासन पर नियंत्रण का एक विशिष्ट तरीका होता है, जिसके माध्यम से संसद सदस्य सरकारी कर्मचारियों की गैर कानूनी कार्यवाही पर रोक लगा सकते संसद में प्रश्न पूछने के लिए कम से कम दस दिन व अधिक से अधिक इक्कीस दिन पहले सूचना सदन के अध्यक्ष को देनी होती है। तो, तो सबसे पहले हो गया हमारा क्वेश्चन हॉर फिर दूसरा यहाँ पे शून्यकाल यानी कि ज़ीरो हॉर। प्रश्नकाल के बाद संसदीय कार्यवाही की अगली क्रिया शून्यकाल के नाम से जानी जाती है, जिसमें संसद सदस्य मंत्रियों से समसामयिक विषयों पर यानी कि जो सोशल से रिलेटेड जो विषय होते हैं, जो टारगेट जो टॉपिक होते हैं, उन पर बिना किसी पूर्व सूचना के प्रश्न पूछ सकते हैं। कार्य यह काल कार्यपालिका या प्रशासन पर नियंत्रण का एक और संसदीय नियंत्रण का यंत्र कहलाया जाता है, जिसको हम ज़ीरो हॉर यानी कि शून्यकाल कहते हैं, और ये बारह बजे के आसपास होता है। नेक्स्ट है आधा घंटे की बहस यानी कि हाफ़ एंड हॉर डिस्कशन। तो इस प्रक्रिया के अंतर्गत सार्वजनिक महत्व के किसी भी ऐसे मामले पर बहस की जा सकती है जो हाल ही में दिए गए किसी भी मौखिक या लिखित प्रश्न का विषय रहा हो तथा इसके तथ्यों संबंधी स्पष्टीकरण प्रमुख रहे हो या यह बहस आधा घंटे तक ही सीमित रहती है तथा तीन दिन के अंदर सूचना देनी होती है। यानी कि ये एक ऐसी बहस होती है, ये एक ऐसा डिस्कशन होता है जो सार्वजनिक मुद्दों से रिलेटेड होता है, यानी कि कोई भी ऐसी टेररिस्ट टेररिज्म से रिलेटेड हो गया या कोई भी ऐसी घटना से रिलेटेड हो गया जो पब्लिकली जो सबके सबसे रिलेट करती है, तो ऐसी इंसिडेंट से रिलेटेड बहुत ज़्यादा ऐसे इस तरह से डिस्कशन होता है और इसमें जो भी रिपोर्ट देनी होती है वो तीन दिन के अंदर ही तैयार करनी होती है। तो ऐसी बहस को हम, ऐसे डिस्कशन को हम हाफ एन हॉर कहते हैं, यानी कि आधे घंटे की बहस कहते हैं जो सदन, जो सदन में चलाई जाती है। यानी कि इन सबसे जो भी हम इस प्रोसेस बाय प्रोसेस जो भी हमारे मोशंस है, प्रस्ताव हैं, इनके आधार पर हम जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो सिस्टम है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट है काम रोको प्रस्ताव यानी कि एडजॉर्नमेंट मोशन। संसदीय नियंत्रण का एक और यंत्र काम रोको प्रस्ताव है। यह सरकार पर नैतिक सॉरी दैनिक नियंत्रण एक प्रभावशाली साधन है। संसद सदस्यों द्वारा इसका प्रयोग किसी सार्वजनिक महत्व के अति आवश्यक मामले पर तत्काल बहस कराए जाने के लिए होता है। उसमें पचास सदस्यों का समर्थन आवश्यक होता है। यानी कि कोई भी ऐसा सार्वजनिक में सार्वजनिक यानी कि पब्लिक से रिलेट कोई बहुत ही इम्पोर्टेंट कोई ऐसा मामला है, कोई ऐसा केस है जिस पर एकदम से बहस हुई हुई जानी आवश्यक हो जाती है, तो उस पर इसमें डिस्कशन होता है, इसको ही हम एडजॉर्नमेंट मोशन बोलते हैं।
नेक्स्ट है ध्यान आकर्षण प्रस्ताव यानी कि मोशन ऑफ़ कॉलिंग अटेंशन। इसका उद्देश्य सार्वजनिक महत्व यानी कि जो पब्लिक से रिलेटेड जो मामले होते हैं उन पर सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए किया जाता है, यानी कि आप इसके नाम से भी इसको एक तरीके से मीनिंग्स निकाल सकते हैं। आकर्षण प्रस्ताव यानी कि अटेंशन करना किसी भी ऐसे पर्टिकुलर टॉपिक या पर्टिकुलर ऐसे इंसिडेंट जो पब्लिकली जो पब्लिक से रिलेट करता है उसको अटेंड करना, उसको अटेंशन देना। तो इस तरह का प्रस्ताव लाकर संबंधित विभागीय मंत्री से उस संबंध में देने का निवेदन करता है, यानी कि उनसे रिपोर्ट मांगी जाती है। जिस भी डिपार्टमेंट से रिलेटेड कोई भी ऐसा मुद्दा होता है जिस पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, चाहे वो कोई भी मुद्दा हो, कोई भी डिपार्टमेंट, तो ऐसे डिपार्टमेंट के जो मंत्री होते हैं, जो चीफ जो चीफ मतलब एक तरीके से जो सबसे ऊपर सेक्रेटरी होते हैं, उनसे जवाब तलब किया जाता है, उनसे रिपोर्ट मांगी जाती है कि ऐसा क्यों हो रहा है, जो राष्ट्र की अखंडता के लिए घातक हो सकता है या समस्या पैदा कर सकता है। इस तरह के बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट होते हैं, बहुत सारे ऐसे रीजंस होते हैं जिनकी वजह से इस तरह का मोशन यानी कि मोशन ऑफ़ कॉलिंग अटेंशन लाया जाता है। नेक्स्ट है विधेयकों पर वाद विवाद, यानी कि जी डिस्कशन ऑन बिल, जितने भी बिल्स होते हैं इसके आधार पर भी जो विवाद विवाद होते हैं इनके आधार पर भी हम एडमिनिस्ट्रेटिव जो सिस्टम है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। कैसे? विधायिका का प्रमुख कार्य देश के नागरिकों हेतु कानून बनाना होता है। लेजिस्लेटिव का मेन कार्य कानून बनाना ही होता है। उन कानूनों को प्रारूप सरकार द्वारा सरकार द्वारा ही सदन में विधायिका की स्वीकृति के लिए लाया जाता है, जिसका वाचन संसद में किया जाता है, यानी कि जो डिस्कशन होता है वो संसद में किया जाता है ताकि इनके संबंध में विरोधी सदस्यों की राय प्राप्त की जा सके। तो जितने भी विधेयक होते हैं, जितने भी बिल्स होते हैं, भले ही वो लेजिस्लेटिव बनाता है, लेकिन उनके डिस्कशन के लिए, उनको एग्री करने के लिए, उनको सही तरीके से एक रूल में एक तरह से कन्वर्ट करने के लिए उनमें क्या होता है, संसद में ही डिस्कशन होता है। और इस संबंध में जो भी विरोधी सदस्य होते हैं उनसे उनकी राय जानी जानी जाती है। जब दोनों तरीके से उनको मतलब एग्री हो जाते हैं तभी वो बिल, वो वो जो बिल होता है वो एक्ट बनता है, वो अधिनियम बनता है और उसके बाद वो कानून बनता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम यहाँ पे बजट संबंधी वाद विवाद यानी कॉन्फिडेंस मोशन। इसमें क्या होता है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद जो आर्टिकल 75 के भाग तीन में उपबंधित किया गया है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी होगी, लेकिन जब सरकार अपनी किसी नीति के के असफल होने पर जब संसद इससे असंतुष्ट होती है तभी यह सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाती है और इस अविश्वास और इस प्रस्ताव को कम से कम पचास सदस्यों का समर्थन प्राप्त होना चाहिए। यद्यपि सरकार को संसद में बहुमत प्राप्त होने के कारण इस प्रकार के प्रस्ताव गिर जाते हैं और सरकार इसमें बच निकलती है। तो अधिकतर अविश्वास प्रस्ताव बहुत ही कम ऐसे सिचुएशंस होती हैं जहाँ पर ये पूरी प्रॉपर रूप से एक्सेप्ट किया जाता है, क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव जो होता है वो विपक्ष लाता है और जो पक्ष में सरकार होती है उसके खिलाफ लाता है कि कुछ भी ऐसा मतलब कोई भी ऐसा टॉपिक रह देगा, कोई भी ऐसा इंसिडेंट रह देगा कि इसमें आप अपने विश्वास अपना वो करो, तो फिर जो भी अपोजिशंस होता है, जो भी मतलब गवर्नमेंट होती है, जिसकी सरकार होती है, जो शासन चलाता है, तो उनको अपना यहाँ पे एक तरीके से कॉन्फिडेंस मोशन लाना होता है। तो इस तरह का जो होता है, इससे भी हम जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है अगर वो सही तरीके से काम नहीं करता है तो उसको कंट्रोल लाने के लिए हम इस तरह के जो मोशंस हैं, जो प्रस्ताव है, वो हम ला सकते हैं। नेक्स्ट है कटौती प्रस्ताव यानी कट मोशन।
स्पेशली कटौती प्रस्ताव जो होता है वो प्रॉपर रूप से एक तरीके से संसद में ही होता है। कट मोशन, कटौती प्रस्ताव प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक उपाय है। वास्तव में यानी कि एक्चुअल में संसद में जिस प्रस्ताव द्वारा सरकार या उसके विभागों द्वारा धन के लिए प्रस्तावित मांगों में जो कटौती की जाती है उसे कटौती प्रस्ताव कहते हैं। देखिए एक्चुअल में लाया क्यों जाता है, ऐसा भी होता है अगर अपोजिशन पार्टी इस तरह के मोशंस नहीं लाती है, कट मोशन नहीं लाती है, तो बजट के समय ऐसा भी हो सकता है कि गवर्नमेंट एक्स्ट्रा बजट बना दे, एक्स्ट्रा खर्चा उसमें लिख दे, एक्स्ट्रा जो भी मतलब इन्वेस्टर है या पैसे से रिलेटेड है वो इतना ज़्यादा लिखते हैं जितने की ज़रूरत भी नहीं होती है। तो अपोजिशन में जो भी लीडर्स, जो भी पार्टीज बैठी रहती हैं, उनका ये काम होता है कि जो कट मोशन है वो ला करके उस चीज़ को कट करें, यानी कि उस पैसे उन्होंने जो तोड़ के बता दिया कि इतना किसी नीति पे लगेगा, इतना इस पॉलिसी पे लगेगा, तो उसको कट करके कितना ज़रूरी है बस उतना रखना है। तो इस आधार पर भी वो पूरी तरीके से जो विधायी नियंत्रण है वो वहाँ पे ला सकती है। तो ये प्रस्ताव तीन प्रकार से होता है। एक तो नीतिगत कटौती, डिसअप्रूवल ऑफ पॉलिसी कट, एक अर्थ अर्थगत कटौती होती है, इकोनॉमी कट यानी कि पैसे कट, एक प्रति कटौती होती है, टोकन कट। तो तीन टाइप से यहाँ पे कट कराए जाते हैं कट मोशंस के द्वारा। तो इसके आधार पर भी हम क्या कर सकते हैं, इसमें प्रॉपर रूप से हम जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें संसदीय समिति यानी कि पार्लियामेंट्री कमेटीज़। तो संसद में सरकार की कार्यप्रणाली की समीक्षा के लिए विभिन्न प्रकार की समितियाँ गठित की जाती हैं, बहुत सारी कमेटीज़ तैयार की जाती है। तो उस प्रकार की जितनी भी कमेटीज़ होती हैं वो गंभीर और दलीय भावना से परे होती है, यानी कि कुछ में पार्टीज में, क्योंकि इस कमेटी में जितने भी मेंबर्स होते हैं वो किसी पार्टी से रिलेटेड नहीं होते हैं, वो किसी भी दल से रिलेटेड नहीं होते हैं, बिल्कुल अलग होते हैं, इनके इसमें बिल्कुल डिफरेंस होते हैं, जिनके माध्यम से सरकारी कार्य प्रणालियों के दोषों को दूर किया जाता है। इस प्रकार की समितियाँ, इस प्रकार की समिति जैसे अनुमान समिति होगी, लोक लेखा और प्राकलन समिति जो बहुत ही बड़ी समिति मानी जाती है, यानी कि सबसे आ, सबसे एक तरह से पावरफुल समिति, सब पावरफुल कमेटी जिसको बोला जा सकता है। फिर सार्वजनिक उद्यम, अधीनस्थ विधान समिति और भी बहुत सारी ऐसी कमेटीज़ बनाई जाती है जिसके आधार पर पूरी तरीके से जो प्रणाली है, जो सिस्टम है, उसको कंट्रोल किया जाता है। सो फिर नेक्स्ट इस तरीके के हमने जो दस प्रकार के हमने ऐसे आपको मतलब प्रोसेस बताए जिसके आधार पर हम जो टोटली रूप से जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो सिस्टम है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि इन्हीं के आधार पर हम उसको सिस्टम को कंट्रोल करने में हमें सहायता मिलती है। Thank you.